नहीं चाहिए शिव महापुराण में ये भी कहीं नहीं लिखा कि तुम भगवान को 108 या 1008 या 1008 बेलपत्र समर्पित करोगे तो शिव जी प्रसंद हो जाएंगे शिव महापुराण की कथा तो यहां तकती है एक बेलपत्र की पत्ती को आप अगर बीच में से एक बड़ी पत्ती उसके बीच में दो पत्ती के बीच में जो गेप है बीच पत्ती में इस पत्ती और दो पत्ती के बीच में जो जगा है अगर आप इस पत्ती को यहां से इस प पर्श करकर शंकर भगवान के शिवलिंग पर अगर आप श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कहकर पंचाक्षर मंत्र नमस्षिवाय कहकर शड़क्षर मंत्र ओम नमस्षिवाय कहकर यदि शंकर के शिवलिंग पर समर्पित करते हो तो वह 108 बेलपत्र का काम कर जाती है पकड़ने का बेल पत्री की बड़ी पत्ति नीचे की दो पत्ति उसके बीच में जो थाली डंडी जो दिख रही है इसको अगर पकड़कर बेल पत्र समर्पित कर रहा है तो 108 बेल पत्र की बराबर हमें फल प्राप्त हो रहा है 108 बेल पत्र गुद्र और समझी है एक वान लो आपके पास में ना पीला चंदन है ना लाल चंदन है ना छत है ना पुष्प है ना कोई स्वामगरी है ना दिया है लगाने के लिए संकर जी के मंदिर में लोटा भरके जल ले कर गए हो आज कुमारे पास में हो सकता है जल भी नहीं है लोटा भी नहीं है तो जिस संकर जी का दर्शन करने गए हो उनी की बेलपत्र को उठाओ और बेलपत्र को उठाने के बाद पहले अपने हदेली पर रखो अपना हाथ रखकर बाबा से प्राथना करकर बेलपत्री की मध्यपत्री आगे वाली पत्ती को पकड़ कर अगर वो बेलपत्र हम शिवजी को समर्पित करते हैं तो हमारा पीला चंदन लाल चंदन दिया सब बाबा को समर्पित हो जाता है उस बेलपत्री में जाता है है कि एक पेल पत्री का सुक्ष हमारे जीवन का अनन्द देता है कि हम तो यहां तक कहेंगे अगर कभी जिन्दगी में तुम्हें लगे कि गुरुजी मेरा पैसा फस गया नहीं मिल रहा है या मेरा पैसा अटक गया नहीं मिल रहा है या मेरा घर में धन नहीं है, बहुत तकलीफ की जिन्दगी चल रही है, यह यह बेल पत्री का जो दो पत्ती है ना, यह दो पत्ती इस जगह से पकड़ कर, आपको लग रहा है कि पैसा नहीं है, काम बहुत बढ़ा अड़ा है, बेटे की शादी, बेटी की शादी, या मकान य प्रारम करो, 20 से 22 दिन इंतजार करना, मेरा बाबा हाथ पकड़ कर, कुबेर भंडारी भंडार जरूर पर गए, दो पत्ती को पकड़ कर, लोग कते हैं, ब्रह्मा, विश्नु, महेश हैं, बेल पत्री में, शिवजी के तीन नेत्र हैं, बेल पत्री में, शंकर भगवान के पत्रशूल की तीन कोर है बेल पत्री में, हम कहते हैं, अभी थोड़ा आप इस्त्मरण करेंगे, अगर आप शिव महा पुराण को अच्छे से पढ़ेंगे, तो आपको ज्यात होगा, कुबेर को धन देने वाले कोने, बोलते जाओ जरा जमकर, कुबेर भंडारी, कुबर इश्वर महा पुराण, मतलब शिवर, शंकर, कुबेर को धन देते हैं, जिस समय पर भगवान विश्णू, संपोन विश्व के कल्यान के कारे करने लगे, कुछ नहीं हाथ में रहा, तब लच्छमी से उनोंने धन लिया, आपने वाने तिरुपति भाला जी की कथा सुनी पूर, लच्छमी से धन लिया, लच्छमी इन जीवों के कल्यान के लिए तुमुझे धन दे, लच्छमी ने एक दिन नारायन ने पूछ लिया लच्छमी से लच्छमी में नारायन मेरे पास भी संपदा की कमी नहीं पर तेरे पास लच्छमी इतनी संपदा कहां से आती है तेरे पास इतनी संपदा कहां से आती है लच्मी जी करती है मेरी मा ने मेरे पिता ने मुझे केवल एक ही बात सिखाई थी किसी के आगे हाथ नहीं फेलाना है शंकर की स्थूति करना है लच्मी जी करती है जब मुझे जरुवत पढ़ती है मैं कुबेर को साथ में लेकर पहुचती हूँ बेल पत्री की ये बीच वाली पत्ती है शिव माता लच्मी और कुबेर उन दोनों के सामने हाथ पसार कर कुबरिश्वर महदेव से मांग रहे हैं भगवान शंकर से मांग लच्मी जी करती है वो शिव मुझे प्रदान करते हैं दोनों हाथों से और मैं वो लेकर आती हूँ जन्मानस के कल्यान के जब हम शिवजी को बेल पत्र चड़ाते हैं तो इस तरह से पकड़ कर जब हम कामना करकर चड़ाते हैं दोनों पत्ति को लच्छमी और कुबेर का समर्ण करकर कुबरिश्वर वावा कर समर्ण करकर जब हम शिवजी को समर्पित हां थोड़ा सा द्यान देंगे बेल पत्री की जो डंडी होती है वो शिवलिंग पर जब चड़ाई जाए तो जब हम दो पत्तियों को पकड़ कर चड़ाएंगे तो इस डंडी का मुख जहां अशोक सुन्दरी की जगा है जहां से पानी बहता है इस डंडी का मुख उस और होना चाहिए बस इतना जरूर इस में तो डंडी 20-22 दिन प्रेक्टिकल करना शीयोर वाला महाराज कहीं जूट तो नहीं बोल रहा है चाहिए जूट बोले तो तुरंट पकड़ लो, ए महाराज है अगला पत्र तुमने जह ही भेज देना हो महाँ जूट बोले थे तो लीकस लिखना है काई全 नहीं कही जूट तो नहीं कय पकड़ना है किस जगहा से पकड़ना है और केसे बाबा को समर्पित करना है उसका भी वर्णन हमारे सास्त्रों में लिखा हुआ है ultimate कि यहां किता होता है कि यहां से पकड़ोगे और यहां से पकड़ोगे तो यहां देखते हैं सुई बाटल चड़ रही है नस ढूंड़ना है यहां देखते हैं फिर देखा कि यहां एक नस है उसमें सुई चुबाई बाटल चलू करी थोड़ी दिर बाद यह नस फूलने लगी हटा दिया फिर इस हाथ में देखी गई फिर पाउं में देखी गई अर् पहले के लोगों क्या भगवान की पूजन नहीं करते थे, करते थे, पहले के लोग क्या संकर के मंदिर नहीं जाते थे, जाते थे, पहले के लोग क्या बेलपत्र नहीं चड़ाते थे, पर उनको ये नहीं ग्याद था कि जल चड़ाने से क्या फल होता है, उनको नहीं ग्याद था कि जल पीने से क्या फल मिलता है, बेल पत्र खाने से क्या फल मिलता है, शिवजी को बेल पत्र चड़ाने का क्या फल मिलता है, पहले पूजा का विधान इतना लंबा था, कि लोग डरते थे, इतनी लंबी पूजान में हम कैसे बेठेंगे, क्या करेंगे, इतना सारा समान क किसे लाएंगे पैसा के तकर्चा होगा पर्शिव महापुरान जब से आप सुन रहे हैं पूजा का विधान सरल हो गया सारी समस्या का हल एक लोटा जल हो गया कोई ढोंग नहीं कोई प्रपंच नहीं कुछ मत लाओ तुम तो दिल से बाबा के पास जाओ और पुकारो उसके म बच्चा खेल रहा है माउस को दूद नहीं पिलाएगी बच्चे ने पुकारा रोया माउस को दूद पिलाएगी बच्चा खेल रहा है माउस को गोदी में नहीं उठाएगी बच्चा रोया पुकारा माउस को गोदी में उठाएगी बच्चा शेर मार्केट करी आया, डपा गोल करी आया, सेर मार्केट में पैसा हरी आया, सबसे कहा है, किसी ने ने सुना, बच्चा घर में आया, अपने बाप की आगे रोया, अपनी मा की आगे रोया, तो मा अपनी रखम भी बेच दी, मकान बेच दिया, पिलाड बेच दिया पर अपने बच्चे को करजे से मुक्त करा दिया क्योंकि वो पुकार उसने करी अपने माबाप से बच्चा माबाप से पुकार करता है तो माबाप कुछ भी करके अपनी जेवर बेज़ दे जमीन बेज़ दे पर अपने बच्चे को पुकारते से अपने बच्चे को बचाने का प्रयास करते हैं उसी तरह संकर भगवान मिले ना मिले तुम उसके दर्वाजे पर जाकर पुकारते रहो वो तुमारे दुख काटता रहेगा पुकारना जरूरी है तेरे मंदिर में आना मेरा काम है मेरी बिगड़ी बनाना तेरा काम है तेरी चोखट पर में आ ही गया मुझे दर्श दिखाना तेरा काम है